शौमी ने फाइनल इंडिया में लॉंच कर दिया अपना मी स्मार्ट बैंड 5 ये सक्सेसर है मी बैंड 4 का जो कि इंडिया में अभी भी एक रेलिवेंट एक बहुत ही पॉपलर फिटनेस ट्रेकर है 2299 रुपीज का आपको इंडिया में देखने को मिलता है मी बैंड 4 जबकि म मी स्मार्ट बैंड 5 या मी बैंड 5 कह लिजी आप वह आपको इंडिया में मिलेगा 2499 रुपीज का दैट इस 200 रुपीज मोर वें कंपेड विधा मी बैंड 4 और आज की वीडियो में अंबॉक्सिंग करने वाली है मी स्मार्ट बैंड 5 की मैं आपको बताऊंगा इसके बॉक इजी हो जाए अंबॉक्सिंग शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नहीं है तो आप चैनल को सब्स्ट्राइब करना मत भूलीगा विकिस ऐसी वीडियो आपको रोज दो तीन बार हमारे चैनल पर देखने को मिलती ही रहेंगी विपोर युस्तार्ट वॉचिं साथ मैं आपको स्पेसिफिकेशन कुछ हैं पर दिख रही होंगी रियल टाइम हार्ट रेट मॉनिटर आपको मिलेगा वाटर प्रूफ है यह बैंड अप्टू 50 मीटर मेगनेटिक चार्जिंग आपको इस चार्जिंग के बारे में मैं वीडियो में आगे बात करने वाला ह सबसे पहले हमें मिलते हैं कुछ पेपर वर्क जो की एक बहुत ही लंबा कागस है यह कागस पतर आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है अगर आपको इसको सेट अप करने में कोई दिक्कत वगरा आ रही है इसके लाब आपको मिलता है चार्जर और साथ में मिलता है की पॉइंटर्स जो मैंने मी बैंट 5 के लिए इस वीडियो में आगया मी बैंट 5 भी बोते हैं मी स्मार्ट बैंट 5 बहुत लंबा हो रहा है मी बैंट 5 के कुछ की फीचर और पॉइंटर्स जो मैंने नोटिस की हैं आपको मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूँ सबसे वीर एप के साथ उसको पियर कर पाएंगे, but that is not the case with the Mi Smart Band 5, आपको इस fitness tracker को अगर पियर करना है, तो आपको अभी भी जो एक dated Mi Fit app है, उसके साथ ही पियर करना पड़ेगा, and मेरे को इस चीज से कोई दिक्कत नहीं है, दोनों ही apps, play store वगएरा पे आपको free ही मिलेंगी, but still, you know, I would have appreciated कि Xiaomi जल्दी से एक unified platform हम सारी चीजों के लिए हमें provide कर दे, देखते हैं आगे future software update के साथ ऐसा कुछ होता है कि नहीं होता, but अभी के लिए अगर आप अपने Mi Band 5 को pair करना चाहते हैं, सिंक्रोनाइज करना चाहते हैं अपने smartphone के साथ, तो आप Xiaomi की VR app के साथ ऐसा नहीं कर पाएंगे, आपको Mi Fit app पे ही rely करना पड़ेगा, दूसरी चीज़ जो मेरे को यहां पर बहुत पसंद आई Mi Band 5 की, that is the external charger, इस बार आपको पिछली हर बार की तरह आपकी इस जो बैंड है, उसके पिल को बाहर नहीं निकालना पड़ेगा, हर बार उसको चार्ज करने के लिए बहुत दिक्कत आती थी, और यह जो बैंड का strap होता है, वो थोड़ सा धील हो जाता था इस चक्र में, अगर आप long term usage के लिए इस बैंड को यूज करना चाहते हैं, मी बैंड 5 में एक बहुत ही अच्छा और intelligent decision लिया गया है, that is, the company is providing you with an external magnetic charger this time around, और मैं आपको यहां पर screen के दिखा रहा हूँ, this is what the charger looks like, और बहुत ही firm तरीके से यह magnetically attached हो जाएगा, आपके मी बैंड 5 के साथ और magnetic जो इसका connection है, वहां पर मेरे को कोई भी दिक्कत नहीं आई, दिक्कत कहां पर आई है, मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप पुराने मी बैंड वगरा को यूज करते रहे हैं, और कर सकते हैं, मी बैंड 5 को, तो आई बिलीब ये कॉट थोड़ी सी लंबी होनी चाहीए थी, बिकज़ अगर मैं इसको किसी power adapter के साथ लगा के दिवार पे भी लगा रहा हूँ, ये तार इतनी बड़ी नहीं है कि मैं इसको अपने बैंड को कहीं पे एक सर्फेस पे रखाऊँ, अभी भी अगर आप इसको laptop गर आसे चार्ज करना चाहते हैं तो ठीक है, बट एक wall charger के थो इसको चार्ज करना, in my opinion is going to be a bit of a hassle, और मैं appreciate करता अगर शौमी थोड़ सी लंबी wire प्रोवाइड करता, still again it's probably my personal opinion, इसमें आपको कुछ खासी दिकत नहीं आने वली, और मैं आपको कहा रहा हूँ कि charging आप magnetically कर सकते हैं, बट that does not mean कि इस pill को आप बाहर नहीं निकाल सकते, ये पिल अभी भी बाहर निकल सकती है, और जो strap है, वो removable है, changeable है, swappable है, आप अपनी color choice के हिसाब से इसके band को और इसके strap को change कर सकते हैं, एक और चीज में को Mi Band 5 की बहुत पसंद आई, और Mi Band 4 के टाइम से मैं ये चीज हमेशा appreciate करता रहता हूँ Xiaomi की, that is the watch faces, and Mi Band 4 में आपको custom watch faces, अगर आप अपनी photo, wallpaper गएरा set करना चाहते थे, उसका feature मिलता था, Mi Band 5 takes things a bit further, and अब यहाँ पे unlimited, unlimited band faces हैं, या watch faces हैं, whatever you want to call them, और उसके अलावा, एक और चीज में को अच्छे लगी, जो आप band में use करते हुए भी, अपने watch faces को edit कर सकते हैं, पहले ऐसे cases जादा नहीं थे, so यह चीज यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, Mi Band 5 में आपको extra देखने को मिलने वाली है, बात करने अगर Mi Band 5 की display की, तो यहाँ पे आपको मिलता है, slightly larger display, अगर आप Mi Band 4 से compare करोगे 5 को, तो यहाँ पे आपको मिलता है 1.1 इंचीज का AMOLED पैनल, पिछला वाला जो इसका 4 वाला वेरियंट था, उसमें मिलता था 0.95 इंचीज का एक display, so थोड़ा सा बड़ा display है, and I pretty much like the fact that, यहाँ पे display आपको थोड़ा बड़ा मिलता है, इतना कोई बहुत ज़्यादा difference नहीं है, अगर आप side by side रखोगे, तो आपको शायद फर्क पर चलेगा, but otherwise, इतनी कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, still, अगर आपको बड़ी display चाहिए थी, Mi Band 5 में आपको वो मिल रही है, display की बात तो हम कर रहे हैं, Mi Band 4 claim करता था, 20 दिन तक आप एक charge पर उसको use कर पाएंगे, Mi Band 5 on the other hand, दो हफते का आपको battery backup देगा, which is again not bad, दो हफते में एक बड़ी किसी चीज को charge करने में, मुझे नहीं लगता किसी को दिक्कत आने मली है, still अगर आपको लगता है कि वो 7 दिन आपके लिए important थे, यहाँ पे थोड़ी सी कम आपको battery life मिलेगी, of course बहुत सारे features ऐसे हैं जिनको आप बंद कर दो, तो आप इसको ज़्यादा दिन के लिए भी चला सकती हैं, still यह चीज मेरे को आपको बताना बहुत जुरूरी था कि Mi Band 5 में slightly lesser battery backup आपको मिलने वाला है, अब बात करते हैं Mi Band 5 के कुछ ऐसे features की, जो आपको Mi Band 4 में नहीं मिलेंगे, यह चीजे में आपको इसलिए बतारो, बिकरस यह 200 रुपे का जो price gap है, इसको justify company ने कैसे किया है, यह आपको पता होना बहुत जुरूरी है, सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलता है PAI, that is personal activity intelligence, इस feature में आपको एक detailed heart rate tracking rating based mechanism मिलता है, जो आपको 1 से लेके 1000 तक के scores देता है, और यह जैसे जैसे आप अपना workout, अपना physical routine बढ़ाते जाएंगे, यह point score करना और मुश्किल होता जाएगा, अभी मैंने इसको जादा इतना use नहीं किया है, तो मैं आपको इसके बारे में actual में नहीं बता सकता, कि यह कितना अच्छे तरीके से workout करता है, future मैं आपको full review में, या फिर twitter वगरा पर tweet करके, मैं आपको definitely इसके बारे में भी बता दूँगा, for women, यहाँ पर आपको finally, menstrual cycle tracking का feature भी मिलता है, एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, कि यह जो band के बहुत सारे लग-लग features होती है, एक limit है उनकी display पे, तो आपको मी fit app में जाके, menstrual cycle वाल जो feature था, उसको उपर लाना पड़ेगा, और एक feature को आपको compromise करना पड़ेगा, for the time being, just in case you want to use this menstrual tracking feature, for women, I believe यह एक अच्छा feature है, और आपको software level पे, by the way, सारी चीज़ें add करनी पड़ेंगी, मी fit app जाके आपको जितना interval होता है, predicted period cycle है, वो सारी चीज़ें आपको, मी band 5 में ही fill up करनी पड़ेंगी, जैसे आप अपना weight height वगरा करते हैं, usually, वैसे ही आप menstrual tracking को भी अब, definitely, मी band 5 में use कर सकते हैं, so female audience के लिए, I believe, मी band 5 को, अच्छे तरीके से target किया गया है, so kudos to Xiaomi for pulling this one off, इसके लावब आपको मिलता है, improved sleep monitoring system, मी band 5 में, 40% आपको improvement मिलती है, ऐसा company claim कर रही है, और आपको यहाँ पे REM, या फिर rapid eye movement, जो cycle होता है, आपकी नींद के लिए बहुत important है, उसमें, मी band 5 आपको better तरीके से help करेगा, ऐसा company claim कर रही है, और sleep की अगर हम बात करें, तो fitness trackers और smart watches पे, हमेशा मैं इस चीज़ को focus करता हूँ, that is the comfort and the ergonomics, first of all, अगर हम strap की बात करें, तो strap में कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपको mi band 4 जैसा ही है, यहां पे, so sweat वगरा जो है, वो इतना ज़्यादा कुछ परिशानी मेरे को नहीं आई, but एक चीज़ मैं आपको यहां पे बताना चाहूँगा, और यह हमेशा, सफ लिस्टिंग स्टेंड में, जब भी किसी fitness tracker, या fitness oriented product की बात होती है, तो मैं हमेशा बोलता हूँ, कि usually अगर आपने sleep tracking कर नहीं है, तो you have to sleep with the tracker, so अगर आप इसको पहन के सोते हैं, बहुँआ सारे fitness trackers मेरे को uncomfortable कर देती हैं, और मैं उनको ultra पहन के सोता हूँ, ऐसे, because मैं ultra सोने का आदी हूँ, मी band 5 में मेरे को ऐसी दिक्कत नहीं आई, it was a very strange thing, but for the first time मेरे को अच्छा लगा, इसको पहन के गी यार मेरे को रात को सोते हुए, मेरा हाथ नहीं दर्धोरा, so I believe it's snugly fit, आपकी wrist के साथ या अच्छे से जूड़ जाता है, और आपको सोने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, और yes, बहुत practical तरीके से, आपको मैं सारी बातें बता रहा हूँ, ये खाली specs वगरा पढ़के नहीं बताना चाहता, आप actually में अगर इसको purchase करेंगे, और अगर आप sleep tracking वगरा करना चाहते हैं, तो pretty much you should be aware of this thing, ये एक बहुत अच्छी चीज़ लगी में को, और ergonomics की तरफ से अगर बात करें हम, तो Mi Band 5 में आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली, और इसके लबा, Xiaomi ने Mi Band 5 में, बहुत सारे अलग-अलग features एड़ किये, जैसे कि 11 नए sports modes, अभी के लिए again sports modes को मैंने टेस्ट नहीं किया, but they are there, आपको मैं दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे, बहुत सारे अलग-अलग modes, indoor cycling, pool, swimming, jump rope, rowing machine, yoga, और बहुत सारे ऐसे modes हैं, जो अभी के लिए, I believe ये जो period चल रहा है, quarantine period, उसमें हमारी help कर सकती हैं, आउट्डोर बहुत सारे modes तो ही है, बट यहां पे आपको indoor कुछ अलग-अलग sports modes भी देखने को मिल जाएंगे, जो आपको घर रहके, या फिर अपने apartment के आसपस workout करने में definitely help करने वाले हैं, इसके लावाद तीन और चीज़े में आपको बताना चाहूँगा, डिस्प्ले की बात हमने की थी कि डिस्प्ले बड़ा है, बट यह कितना bright है, यह जानना भी बहुत जरूरी है, और अगर हम बात करें outdoor visibility की, because of course you would want to take it outdoors, outdoor visibility is amazing, इसकी brightness अच्छी कासी है, probably one of the brightest fitness trackers जो मैंने अभी हाल-फिलार टेस्ट की हैं, brightness की तरफ से आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आने वाली, और यह मैं आपको लिखके दे सकता हूँ, इसके अलावा, जो features मेरे को personally चाही होती है, that is stress monitoring, I'm a pretty stressed out person, और Xiaomi के Mi Band 5 में आपको वो मिलता है, and it actually works, breath tracking, यह एक निया feature अट किया गया, और इसके अलावा, step tracking अगर हम बात करें, और heart rate monitoring की अगर बात करें, तो मैंने इसको test किया है, synchronize किया है, या compare किया है अपनी Huawei Watch GT2 के साथ, और वो अच्छी खासी मेरे हिसाब से, accuracy आपको provide करती है, and results are almost accurate, but once again, मैंने अभी इसको बहुँ जादा बाहर लेके, use नहीं किया है, एक दो दिन में, आपको मैं accurate final results नहीं बता सकता, but I still believe, कि आपको अच्छा खासा यहां पर performance, step tracking, heart rate monitoring, बगर में देखने को मिल जाएगा, so guys, वीडियो खतम करते हैं, मैं अब मेरे verdict के साथ, I believe, वीडियो थोड़ से लंबी यहां पर खेच गई है, but I did not want to just unbox this box, and इसके बेच में जो चीज़ें हैं, आपको बता दूँ, I actually wanted to do justice to this product, because बहुत सारे लोगोंने question पूछा है, Mi Band 4 क्यों ना लूँ मैं, Mi Band 5 क्यों लूँ, मैंने आपको जो features बताएं, I believe, इससे आपको थोड़ा सा idea होगे होगा, कि आप 200 रुपए अगर extra दे रहे हो, तो आपको extra क्या-क्या मिल रहा है, अब मैं ultimately जो अपना verdict दना चाहूँगा, यह बोलूँगा कि Mi Band 4 is not dated yet, एक अच्छा खासा fitness tracker आपको, Mi Band 4 के रूप में भी इंडिया में मिल जाएगा, और 200 रुपए आपके कम लगेंगे, but on the other hand, अगर आपको यह features जो मैंने बताएं हैं, अगर आपको यह menstrual tracking, stress monitoring, breath tracking, यह सारे features पसंद आए, अगर आपको यह पसंद आया कि, आप Mi Band 5 में watch faces जो होते हैं, आप band faces होते हैं, उनको आप band के ऊपर ही थोड़ा बहुँ ट्वीक कर सकते हो, और अगर आपको चाहिए कि यार आपको 5 moniker चाहिए, latest product चाहिए, अगर आपको एक साल पुराना product नहीं चाहिए, तो आप 200 रुपए extra खर्च सकते हैं, otherwise you can very well settle down on the Mi Band 4, अभी के लिए ये एक actual comparison नहीं है, मैंने आपको features बताए हैं, जो use किये हैं मैंने Mi Band 5 पे, उस हिसाब से this is my verdict, अगर मैंने खरीदना होता, तो मैं 200 रुपए और खर्च के Mi Band 5 खरीदता, still आपने अगर बाय करना होता Mi Band 4 या Mi Band 5, what would your decision be, कमेंट सेक्शन में आप हमें बता सकते हैं, I hope आपको Mi Band 5 की मेरी unboxing video और initial impression video पसंद आई होगी, अगर आपको ये video पसंद आई, कमेंट सेक्शन में आपना feedback हमें दे सकते हैं, और साथ में इस video को share कर सकते हैं, if in case you feel like so, So guys, this was it for today's video, I hope आपको ये video पसंद आई होगी, अगर आपको ये video पसंद आई, आप कमेंट सेक्शन में अपना feedback हमें दे सकते हैं, वीडियो को like करना मत भूलिएगा, share कर सकते हो अगर आप channel को, तो जितना share कर दो, अतना ही अच्छा, अगली video तक के लिए, Jai Hind, God bless you all, peace.